नूंह जिले के गांगोली गांव में कार सवार बदमाशों ने रास्ता रोककर दो भाइयों से मारपीट की है। नकदी छीनने का भी आरोप है, जिसमें पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। आपको बता दें कि नूंह जिले के थाना रोजकामेव के अंतर्गत गांव गांगोली में कार सवार बदमाशों द्वारा रास्ता रोककर मोटरसाइकिल सवार दो भाइयों से मारपीट करने और नकदी छीनने का मामला सामने आया। पीड़ित पक्ष की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बता दें कि मंडोरी थाना हथीन जिला पलवल के रहने वाले अंकित ने शिकायत में कहा है कि बीते 6 दिसंबर की सुबह मोटरसाइकिल पर सवार होकर अपने भाई के साथ गुरुग्राम जा रहे थे। सुबह साढ़े सात बजे के करीब गांव गांगुली थाना रोजकामेव के करीब पहुंचे तो उसी दौरान बराबर में एक कार आकर रुकी, जिसमें से पांच युवक उतरे। सभी ने हाथों में लोहे की रॉड और डंडे ले रखे थे, जिन्होंने आते ही उन पर हमला कर दिया। अंकित ने कहा है कि हमलावरों में से दो युवकों को पहचान लिया, जो उनके ही गांव के रहने वाले थे। मारपीट के दौरान उनके हाथ पैर तोड़ दिए गए, जबकि भाई को भी गंभीर चोटिल कर दिया गया। आरोप है कि हमलावरों ने एक लाख नब्बे हजार रुपए भी छीन लिए। इसके बाद इसी सभी हमलावर जान से मारने की धमकी देकर फरार हो गए। राहगीरों की मदद से मारपीट की सूचना परिजनों को दी गई। घायल अवस्था में दोनों को नूंह के नलहड़ मेडिकल कॉलेज पहुंचाया गया, जहां पर चिकित्सकों ने दिल्ली के लिए रेफर कर दिया। पुलिस ने अंकुर व अंकित सहित तीन अन्य के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।